जब मेरे जैसे चुने हुए व्यक्ति की इस्थिति आज इस देश में यह है तो एक काम आदमी की इस्थिति क्या होगी मुझे उम्मीद है कि मेरे साथ न्याय होगा अदने स्पीकर साथ कारवाई करेंगे नहीं तो मैं भरे मन से इस सदन को भी छोड़ने पर विचार कर रहा हूँ क्योंकि ये एक सब्वे समाज में बरदाश्ट नहीं किया जा सकता क्या है क्या है क्या हम इसलिए चुनके आते हैं क्या देश के को आजादी इसलिए दिलाई गई थी क्या हमारे पुर्खों ने कुर्बानिया इसलिए दी थी इस देश की आजादी के लिए कि जब हमारे पृतनिती चुनकर के जाएंगे तो उनको ये सुनना को मिलेगा दुनिया के अंदर आज देश की क्या तस्वीर आपने खीच के रर्ग दिये महिलाओ को आरक्षन इस ये स्पेशल सेशन था 75 साल अमरत काल में हम गए हैं पार्लेमेंट की नई बिल्डिंग में हम गए हैं महिलाओ के आरक्षन के लिए ये संसत का सत्र विशेश रूप से बुलाया गया वो आरक्षन कम मिलेगा 2029 में लाग वोगा 2034 में होगा या 2047 में होगा अभी उस पर सवाल या निशान है मैं उसमें नहीं जाना चाहता लेकिन मुझे तो ऐसे लग रहा है कि क्या ये स्पेशल सेशन इस देश के चुने हुए एक सांसत को उसकी कम्यूनिटी से लिंक करके उस पर इस तरीके का अटेक करना सोज भी नहीं सकता मैं सोज भी नहीं सकता इन्होंने केवल मुझे या मेरे फॉलोवर्स को ही नहीं पूरे देश को शर्मसार किया है पूरे देश की आत्मा को शर्मसार करने का काम किया है अब बस देखना इतना है कि रमेश विदूडी जी के खिलाफ Honorable Member of Parliament लोकसभा के खिलाफ उनकी पार्टी कोई कार्रवाई करती है या नहीं या देश ये इंतजार करे कि कब उनका प्रमोशन होकर के उनको केंडरे मंत्री मंदल में शामिल किया जाएगा क्योंकि शायद ये competition हो गया है भाजपा के नेताओं में कि आप ऐसा कीजिए आप ऐसे बयान दीजिए पहले तो संसत के बाहर ही होते थे अब संसत के अंदर भी मारने की धंकिया दी जा रही है हैं बहार तो धंकियां बहुत बार नेताओं ने इनके मंत्रियों ने सब ने दी हैं लेकिन ये सोचना पड़ेगा कि हम इस देश को अमरत काल में किस तरफ ले जा रहे हैं अबस्टाइब ने बहार प्राइब ने जा रहे हैं